सेख राज दे खात में लई कौन जुम्मे बार वाहिगुर जी का खाल साथ वाहिगुर जी की फते पंजाब दे इतियास वेच ते नकाल महतव पूर्ण हो गुजरे हन जिन्ना ने पंजाब दे वसनीकां दी मान सिकता अते सब्याचार नू बदल के राख देता नमबर इक सिकंदर दा पंजाब्टे हमला नमबर दो महमूद गाजनवी दे पंजाब्टे हमले अते नमबर तेन सेख काल पंजाब च आठसो वर्याँ बाद मुड़ पंजाबिया दा अपना राज सेख कालदा इतियास पढ़ देयां मैं सोचनों ना रह सकेया के महराजा रणजी सिंग देहांत तों नौ दस वरियां बाद सेख राइदा अंत ही नहीं होया बलके उस देनाल ओ सब कुछ भी अलोब होया दिसन लगा जिस्ते सेख कौम मान कर दी सी एक ओम अपनी होंद काइम रखन ली डेड़ दो सो वरियां तक जुलम दे वरुत लड़दियां कुर्बानियां देन दी रही लम्मी जदो जहद बाद इनने पंजाब च अपना राज काइम कीता सी सेख दी बहादरी अते चरितर मसाली सान ये सब कुछ सालांच नश्ट हो गया परके में जाहर है के खोरा महाराजा रणजी सिंग दुरान ही लाग चुका सी किहा जा सगदा है के इस खोरेदा उदै बिंदू रणजी सिंग आपने अनेग गुणा दे बावजूद आप सी ताद सवाल पैदा हुंदा है के सेख राज दे अंत दे कारण की ओ समें दे राजनी तक हलात सान जा महाराजा रणजी सिंग दिया आपनिया कमजोरिया उकाईया अते राजनी तक अवेसला पन सी जे महाराजा रणजी सिंग पंजाब च सेख राज सथापत करंच काम जब होया ताँ एस वेच महाराजे दी आपनी किन्नी को पूमका सी उदे तों पेलावापरनवाडियां, सियासी कटनावाँ, गतीविदियां, सेख मिसलादे कारनामियां, जा होर व्यगतियाँ दा, सेख राजदी सथापती च, किना क जोगदान सी बहुत लोग महाराजा रणजी सिंग दिया कमजोरियां बारे फराख दिली नर सोच दे हन मेरे मनवेच वी ओदे बारे सनमान पावना दी काट नहीं पर इस सुवाल दा जवाबतां लबना ही पेना है कि ओदे तोर जानतों बाद जो होया नैतिक पदर ते जो गिरावट दरिश देखनों मिलिया ओदे ली जुमेवार कौन सी मेरी एही शिकायत अतिरोस है कि जो ओ अपने जियोंदियां कर सगदा सी ओ उसने नहीं कीता आपने अंदर पैदा होए शंके ते किंतुआतों सुरुखरु होन लई मैं इतियास कारां दुआरा लिखियां पोस्त का लेख सफर नामे आज पढ़न लगा मैंनू समझ पैन लगी के महराजा रणजी संग बारे लिखिया जो आम पाठना कोड़ पौँचदा है ओ ज्यादा तार सेख इतियास कारां दुआरा लिखिया हुंदा है आपने महा नाएक बारे हर कवम दे इतियास कारदा इरादा हुंदा है के ओदे गोणगान कीते जान अते ओधियां उना नू दरी थले लुका दता जावे वो सोच दे हन के कौम दी सेवा एदा ही कीती जा सकती है जो लोग सारिया इतियास सक गतीविदियां दा जैजा लेंदियां के से अनसुखावी निरने ते पोज़ दे हन उननों शलागा दी बजाए इत्ना वटे मिल दे हन इतियास लिखन दे टांग बदल रे हन इतियास कार कुछ चुने होए वाकियात नों ही पाठ का सामने नहीं रख दे देखन वाली गल एह है के जो गुरु नानक सैब जी तो शुरू होके गुरु गोबिन सिंग जी तक अते फिर बबाबन्दा सिंग बहादर तो लेके महराजा रणजी सिंग तक बापरिया और दा साड़ी पंजाबियां सिखान दी मान सिकता अते सब्याचारोते की प्रबाब पया अते की रस्ते च गुआज गया आज जो कुछ साड़े पास पहुंचया ओ केस रूप पे च पहुंचया है आपने अदेयन अते ववेक दे आसरे मैं इस नतीजे ते पहुंचया हां के महराजा रणजी सिंग नूँ साब को जे में थाड़ी च परोसिया मिल गया सी सेख राइदी नी रखन अते सथापना वाल कदम वदा उन्दा सेरा जे किसे दे सेर बाज़दा है ता ओ है बाबा बंदा सिंग बहादर जे गुरु गोविन सिंग जी ने नदेड़तों बंदा बहादर नूँ पंजाब वाल नाम पे जे आंदा ता सेख कौमदा रूप आज वरगा नहीं सी उना बंदा बहादर ने पंजाब चाके मुड़ पंजाबियां सिखानू जथे बंद कीता अते जो मनोर्थ लेके बबबा बंदा सिंग नदेड़तों तुर्यासी उसनू पूरा कीता सतारां सो सोडा इस वीच बंदा बहादर दी शहीदीतों बाद अठारां सो एक तक पचासी साल तक सारे पंजाब्च मिसलां दे सरदार मुगला अते अफगाना ना लड़ देयां आपने पैर मजबूत अते राज काइम कर दे रह पामयों आपस वेच भी लड़ दे रहीं महराजा रणजी सिंग ने आपनी चुतराई सूज अते बहादरी द्वारा लहोर उते कवजा जमा के शुकर चकिया मिसल दा सरदार जथे दार तों महराजा रणजी सिंग बंगया इथे कैस अगदे हां कि रणजी सिंग ने वक्त अते इतियास दी आवाजनू पशानिया अते 800 वरियां बाद पंजाब चा पंजाबियां दा राज काइम करन चा काम जाब हो गया पर दोखदी गल एह है के रणजी सिंग दी मौत तों सिर्फ 9-10 साल बाद ही कचिया निहां ते खड़े से खराइदा पोग पह गया जेस जोगदा अरांब गुरु गोबें सिंग जां इस तों पहला अते बाबा बंदा सिंग बहादर तों शुरू होया उस दा अंत हो गया ए अंत केवल अराइदा ही नहीं एक जोगदा अंत सी उनना कारणा दे परणाम उत्थों ताके ही सीमत नहीं रहे बलके साधियां और वाडियां पीडियां नू परबाबत कर दियां वर्त मान तक पहुंच दे हन महारजा रणजी सिंग दे इतियास्च जोगदान दा मुलंकन करन लई उस दी तुलना हिंदोस्तान दे दूजे महाराजयां सुल्ताना नाड करनी सही होए की इतियास नू पढ़न वाड़े जान दे हन के बारवी सदी दे कुतब दीन एबकतों लेके अठारवी उन्नीवी सदी तक मुसल्माना दे कई खानदाना दी हकूमत रही गुलाम खानदान, खिलजी, तुगलक, लोदी अते अंतच मुगल हर खान दानने काटतों काटतेन जम उस्तों वद पीडियां तक राज की था, अनेक वरूद तावा दुशवारियां दे हुद्यां हुया वी, पर रणजी सिंग दा राज ओदे नाल ही खत्म हो गया उसे इतियासक काल्च महाराष्टर दे शिवाजी अते मराठियां दी जदो जहद अते शाशन दा अराम भोया, उना दियां दुशवारियां कोई काट नहीं सान, शिवाजी मराठा ना सिर्फ औरंग जेव दी अपार फोजी ताकत दा मुकाबला कर दियां काम जब होया, ब इचली गल एह है कि किसे कौम दुआरा अपनायां गयां कदरां कींतां उना दे पावनात्मक निजम देहन, जिना राही कौम समाज खास करके शाशक वरग आपने आपनो नियंतर्ण चराखदा ते नियंबद करदा है, बेशक महाराजारंजी सिंग एक निपोन जोदा सेना पती सी अते अपनी काबलियत नाड़ खाल सा पंजाबी राइदियां सरहदां खैबर तक ले गया सी, पर सवाल है कि एह हकूमत किना कदरां कींतां ते खड़ी सी, एक पदर ते महाराजा रणजी सिंग एते मुसल्मान जां दूजे राजियां हाकमाच कोई फर्क नहीं सी, लहोर दे तक ते एक समन्त शाशक गया, अते दूसरा समन्त शाशक आ गया, फेर भी कई होर पदरां ते बहुत फर्क सी, महराजा रणजी सिंग दा सबतों वड़ा अउगन ए, कि उसने से खराजन किसे नजाम निजम विदान पर शाशन विवस्तातों वंजियां रख्या, हकूमत करन दा सारा टांचा जोजना रहत सी, दिशाही इंतावी सी, खोदगर्जी दा बोल बाला सी, अजही खोदगर्जी जो आज भी है, नी कच्ची सी, एदेते उसर्ण वाले पिलर थम मी कच्चे सान, मुसल्मान सुल्तान, हिंदू राजे महराजे, अपनी संतान नू हकूमत करन दे, जोग बन उली उना दी, उच्चत सिख्या वालते आं देंदे सान, पर महराजे रणजी सिंग ने, ना आपनी संतान दी, उच्चत सिख्या वालते आं देता, अते ना ही आपनी व्यक्तिगत आचरन दी, कोई आला मिसाल उना सामने रखी, उसने आठ विदी वाद व्या करवाए इस्तों इलावा अनेकां रखेलां अते नचनवाडियां सान ओसमें दे नर्पक जातरियां उमसार रणजी सिंग दे देंदा बहुत सारा समा कोडसवारी जाता कमोरां उसको रई उसनु आपने पिछे बठा के नाच गाने अते शराव नोशिच बीत दा सी खुशामदी वजीर ओदेदार उसनु उपहार्च खूब सूर्त अवर्तां पेश कर दे जिनाचों ओ कोज आपने पुत्तर शेर सिंग नु बटाले पे इदेंदा एक पुत्तर शेर सिंग शिराबी दूजा खड़क सिंग अफीमी तीजा नौन हाल सिंग परिष्ट वजीरां दे हाथच काठ पुतली एरण जी सिंग दी खोश किसमती सी के उसनु अरंब काल चही सरदार हरी सिंग नलुगा बब अकाली फूला सिंग शाम सिंग अटारी वाड़ा वरगे सैना पती ते हकीम अजीजू दीन वरगे वजीर मिले पर बाद च उसने जिनानुमी हकूमत दे महत्तपूर्ण ओदिया ली चुणिया को किन्ने कटिया अते से कराज लई किन्ने गदार कातक साबत होए उना दे काले कार नामया नाल ओ समें दे पंजाव दा इतियास परियापया है अंग्रेज्जानु सेखराई दे खातमे दा बवता जम्मेवार ठहराना ठीक नहीं हार हकूमत दा मुड कदीमतों ए असूल रहा है कि ओ आपने गवांडी हुकमरांदिया कमजोरिया नू वेखदा समझदा रहे अते आवसर आउनते उसनू हडाप कर जाए महराजा रणजी सिंग ने वी एही कुझ कीता सी पर नाड ही उन्ने ओ कुझ कीता जिस दे करंदी उसनू लोड नहीं सी उन्ना मिसलां दे सरदारा नाड जिना नाड उसने दोस्ता ना समझा उते कीते उन्ना नाड तो खा कर दियां उना दे केलियानू टा के मिटी चमरा देता कोड सिंग या मिसल दा सरदार बगेल सिंग जिसने जसा सिंग आलू आडिया अते सरदार जसा सिंग राम गड़िया नर मिलके दिलीनू फते कीता सी दी विद्वा दे कर अपने सपाई पेज के उस दे कोडे बल्द इत्थों ताक के उस दे करदे पांडे तक चो कुवा गड़ियां ते लदवा के ले आया खालसार आई दे खातमे ले अंगरेज़ जानू जिम्मेवार ठहराना इसलही भी गल्त है क्योंके रणजी सिंग दी मौतों बाद उस दे नलाएक पुत्रां अते खास वजीरां पतबंते आने अपने आपच लड़के एक दुझे नू मार मुकाया जादरंजी सिंग दे सारे जान शी मार मुक गए ता रहगी राणी जिन्दा उदों किसे नू मी खिरी दिया जा सगदा सी कौम दे सारे सरगने विकाऊ सान एक तरा नाड हर सहजादे हर वजीर हर राणी ने फिरंगिया नाड मिलके अपने निजी सुआर्थ खातर खालसा फाउजनू कमजोर करन अते अंग्रेज सिखांदिया लड़ाईयां चे सिखांदे हार जान चे पुमकाने बाई इस दे नाड ही ऐसी आपा तापी चली जेस दी हिंदोस्तान दे इतियास कोई बराबरी नहीं सेख इतियास कर जाद महराजा रणजी सिंग दे सेख राज अते उस दे व्यक्तितव दियां सिफतां दे पुड़ बंदे हान ता एक तरा नाड ओ आपनी ही हों में दी पूर्ती कर रहें दे हन कोज गुणा दे बाव जूद रणजी सिंग जेस तरा दी स्टेटस मैंशिप सियासादानी अते होंसले दी लोड सी ओ दी परताक काट सी कई ते आसकार मांदे हन के जे रणजी सिंग अंगरेजा नाड सकती दी नीती अपनांदा ता वाद काम जाबुंदा एक अलवी त्यान मांग दी है के मराठा पेशवा जो उसमें बहुत ताकतवर सी ने रणजी सिंग नूँ संदेशे पेज़े के मिलके फरंगियानू हिंदोस्तान दी तरती तों पजाउन दे जतन कीते जा सकदे हन पर रणजी सिंग ने पेशवा दे एलची नूँ शे महीने तक लहोर बठाई रखेया अते फरंगियान दी नराजगी तों डरदेया उस नल मुलाकात भी ना कीती पर्तपुर्दे राजे दे भी संदेश आये सातलुज पार दे से खराजयाने भी इस तरह दे लुक में संदेश पेज़े सन इस सब कुछ तों लगदा है के महराजा रणजी सिंग चौंदा सी के उस दे जूंदे जी उस दी पाजशाही बनी रहे वो कोई रिसक लेना नहीं सी चौंदा बाद चाहे सब कोई तठे कुवेच जावे जिनना नखेदात्मिक परमपरामा रसमा रवाजानू गुरू सहबानने नकारिया बन्दा सिंग बहादर ने जो सकार्तमक काम शोटे किसाना खालवा काली कीते महरजा रणजी सिंग दे राजच उसनू मी तेलांजली दे दिती गए चापलू सको पातरां किते किते सुपातरानू मी वड़िया जगीरा मिल्णिया शुरू हो गईया बेशक का तर्म निर्पाख नीती भी अपनाई गई सेख मुसलमांच कोई फरक नहीं रखिया पर जिस तरह पदार्थ बाद प्रिष्टा चार देवाद खुशाम्द प्रस्ती प्रून हतिया ऐशो इशरत दा बोल बाला रहा उसली जुम्यवार के सुनू ठहराया जा सकद ये साब को जराय दे शुरू तों देसन लाग प्यासी पूरी जवाला मुखी दे मंदरां दे कल्चां लई सोना दान करना बनार्स दे ब्रामना पंडतानू दान दखना आद दसां गुरुआं दे संदेश अधर्शां तो टोट जान दिया निशानिया सान आज असी अमरीक दियां दी पंजाब च हकूमत काइम होन बाद भी कोज पराणे कौमी लच्छन बाकी बचे जुरू रह गे पर इनना लच्छना दे तारनी आम आदमी सान नाम तारियां दिया कुरबनिया बबर अकाली अते गदरी बाबयां दवारा चलाई ही लैर उनना ही साकार्तम का कद दरा कीमतानदा परमान सन एदे नार एवी वेखदे हां के अमीर जादे, जगीरदार, ओदे दार्वी हन जिनना ने चीव खालसा दिवान दे पतवनते सदार सहब सरदार बहादर दियां पद्वियां अंग्रेज़ां कोड़ों हासल कीतियां अते जल्लियां वड़ा बाग दे कसाई जनरल डायर नु सुरूपा दे के सनमांत कीता महराजा रणजी सिंग दी मौत तों बाद भी सिख सिपाही दी बहादरी वफादारी च कोई कमी नहीं देश दी मुदकी दी पहली लड़ाईतों लेके चेल्लियां वाड़ा अते गुजरादियां लड़ाईयां तक आम सिपाही ने अपने जोर दिखाए पठान तोप्चियां बारे वी किंतु असंभव है मुल्तान दे हिंदू खत्री सूबेदार मूर राज दी खोददारी अते बहादरी दी दादेनी बन दी नार्चेत सिंग अते उस दे पुतर शेर सिंग दी वे चेलियां वाड़ादी लड़ाई बारे एक फरंगी अफसर बैकवल लिखदा है वो देंतावाँ लड़े बहुत बहादर अते अखड जो मौतों भी नहीं संडार दे बबबर शेरावाँ गरजन वाड़े ऐसे गबरू मैं आज ताक नहीं वेखे वो बोन टांदिया नोकाओं पर नाच दे हवाला पोस्तक पार्ती इतिहास मिथास मनमोहन सिंग बावा अवाज गुर्जन सिंग रूपु वाड़ी वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते